ओके बच्चों, वेलकम ऑल ऑफ यू, स्वागत है आप सभी का। बच्चे हम अभी क्या पढ़ रहे हैं, हम अभी analog electronics स्टार्ट किया है और analog electronics में हम ये थर्ड क्लास है। इन द फर्स्ट क्लास हमने डायोड circuit पढ़ा था, बेसिक ऑफ डायोड circuit, है ना। इन द सेकंड क्लास हमने Rectifier स्टार्ट किया है, क्योंकि हमें पता है डायोड circuit, डायोड का यूज करके हमें circuit पढ़ना है, डायोड का यूज करके हमें circuit को बनाना है, ठीक है। तो उसमें पहला एग्जाम्पल, पहला एप्लीकेशन जो आता है वो होता है Rectifier, ठीक है। पहली क्लास में हमने डायोड की और भी बेसिक चीजें पढ़ी थी कि डायोड जब circuit में यूज होता है तो फॉरवर्ड वाइज में क्या इक्विवेलेंट circuit आता है, जब हम रिवर्स वाइज करते हैं तो क्या इक्विवेलेंट circuit आता है। तो ये हमने पहली क्लास में देखा था बड़े डिटेल में। फिर सेकंड क्लास जो Rectifier की है जिसका नाम है बेसिक ऑफ Rectifier, जिसमें हमने देखा है कि Rectifier को एनालिसिस करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल हमने उसमें देखा कि Rectifier क्या है। बहुत से बच्चों को पता होता है Rectifier is a device which convert AC into DC, but it is not a pure DC. Rectifier is a circuit और device which convert AC into pulsating DC, not a pure DC. Or we can say Rectifier is a circuit which convert bidirectional current and waveform into unidirectional current and waveform. It is okay? ये हमने Rectifier की डेफिनेशन देखी थी लास्ट क्लास में, जिसका टाइटल है बेसिक ऑफ Rectifier। और फिर हमने देखे Rectifier को समझने के लिए कुछ पैरामीटर पढ़ने हैं। कौन-कौन से पैरामीटर? रिपल वोल्टेज क्या होता है, रिपल फैक्टर क्या होता है, फॉर्म फैक्टर क्या होता है, क्रस्ट फैक्टर क्या होता है, और उसके साथ-साथ एफिशिएंसी, Rectifier एफिशिएंसी क्या होती है, ट्रांसफर यूटिलाइजेशन फैक्टर क्या होता है, ये सभी हम लास्ट क्लास में देख चुके हैं। अब आज की क्लास में हम जो स्टार्ट करने वाले हैं that is very important thing, types of Rectifier. Types of Rectifier, types of Rectifier. Rectifier के कितने टाइप हैं? तो पहला जो टाइप है आप पढ़ते हो Half wave Rectifier. क्या लिखा हुआ है पहला? Half wave Rectifier लिखा हुआ है, ठीक है।
Half wave rectifier. और दूसरा जो है, जो लिखा है that is full wave rectifier. समझ में आ रहा है ना, Half wave Rectifier, किसी बच्चों को कंफ्यूजन ना हो जाए, लिख देता हूं Half wave Rectifier और that is full wave rectifier. Full wave. अब इसको हाफ वेव क्यों कहते हैं, इसको फुल वेव क्यों कहते हैं, आपको पता होगा। मैं मान के चल रहा हूं कि बच्चे को कुछ भी नहीं पता है, जीरो है वो। आप एकदम जीरो लेवल पर यहां बैठे हो, मैं ये मान के पढ़ा रहा हूं, बस आप पढ़ने के लिए बैठे हो, अपना दिमाग खोलकर इंटरेस्ट के साथ यहां पढ़ रहे हो, बस बिल्कुल जीरो से पढ़ा रहा हूं। हाफ वेव को हाफ वेव क्यों कहते हैं, फुल वेव को फुल वेव क्यों कहते हैं, और फुल वेव Rectifier फिर दो तरह के होते हैं। फुल वेव Rectifier भी दो तरह के होते हैं, जिसके अंदर आता है centre tapped full wave rectifier और ब्रिज Rectifier। इसके अंदर पहला आता है centre tapped full wave rectifier और दूसरा है bridge full wave rectifier, bridge full wave rectifier, ठीक है, bridge type, bridge full wave rectifier. Okay, तो ये हमारे पास दो तरह के Rectifier हैं, एक तो Half wave Rectifier, दूसरा फुल वेव Rectifier। और फुल वेव के अंदर हम दो पढ़ेंगे, सेंटर टैप्ड और ब्रिज। ये ब्रिज लिखा हुआ है, नहीं तो आई है, बी आर आई डी जी, ठीक है। अब पहला Rectifier हम स्टार्ट करते हैं। First rectifier is a half wave rectifier. पहला Rectifier को हम हेडिंग डाल रहे हैं Half wave Rectifier, और उसको जरा सा मैं आपके लिए उसका circuit बनाता हूं। अब ध्यान से समझना बच्चे, अब ध्यान से समझना है जरा, ठीक है, अब ध्यान से समझना है। हेडिंग क्या डली है, Half wave Rectifier, ठीक है। हाफ वेव को हाफ वेव क्यों बोलते हैं, circuit क्या है, सब कुछ मैं बेसिक से बता रहा हूं, ध्यान से सुनते चलना है। देखें, सबसे पहले मैंने क्या बोला था, एक ट्रांसफार्मर इनपुट पर होता है, इट डिपेंड्स टू यू, आपको उसकी जरूरत है तो ठीक है, नहीं तो बहुत से circuit में आपको ट्रांसफार्मर नहीं भी मिलता है, इट इज नॉट नेसेसरी कि होगा ही, है ना, ट्रांसफार्मर नहीं भी होगा तो चल जाएगा। यहां पर आपका एक डायोड लगा हुआ है, यहां पर आपका एक लोड रजिस्टर लगा हुआ है। <clears throat> This is your load, this is your diode, ठीक है, और ये आपका ट्रांसफार्मर है with ratio N one upon N two, ठीक है, सिंपल। और यहाँ ट्रांसफार्मर के इस साइड इनपुट है VP sine omega T, please listen carefully, VP sine ठीक है, यहाँ इधर इधर लिख देता हूँ, वहाँ जगह नहीं थी। VP sine omega T is the input at the transformer, और ट्रांसफार्मर की सेकेंडरी कॉइल पर इनपुट मान लो क्या आ जाएगा, वीपी की जगह वीएम साइन ओमेगा टी, ठीक है, और VM this is the input for this rectifier, है ना, इसलिए आप इसे इक्वल टू वी आई भी लिख दो, है ना, यहाँ पर आपका वी आई आ रहा है। What is the V I? V M sine omega T. और हमें पता है कि वीपी यहाँ जो इनपुट है उसका पीक डिवाइड बाय इसका पीक इक्वल टू एन वन बटे एन टू होता है, ठीक है। So transformer is use, transformer किसके लिए यूज होता है? फॉर स्टेप अप और step down. Transformer use for a step up and down. So आप यहां से देख सकते हो कि जब आपको स्टेप अप करना है तो turn ratio N two greater than N one ले लो, वी एम ग्रेटर देन करना है, वी एम को ग्रेटर देन करोगे तो N two greater than N one होना चाहिए, है ना। यहां से समझ में आ रहा होगा। V M, this is the V M peak voltage of input side, V M is equal to क्या आ रहा है, N two upon N one into V P. तो आपको ये बात पता है why we use the transformer, transformer use for step up और स्टेप डाउन, ठीक है। तो इनपुट साइड पे जो ट्रांसफार्मर लगा है वो हमें यही काम दे रहा है, स्टेप अप और स्टेप डाउन। आप इसको ना भी यूज करें, कोई जरूरी नहीं है। बहुत से बुक्स में आपने डायरेक्ट हाफ वेव का इस तरह से circuit देखा होगा। दिस इज योर इनपुट, है ना। What is the input? V M sine omega T, this is your input, ठीक है। V I is equal to और यहां पर लोड लगा हुआ है। तो ये भी आपका circuit हो गया सिंपल। ये आपका जो इनपुट है मैंने यहां लिख दिया, तो इट इज नॉट नेसेसरी कि ट्रांसफार्मर हो, ठीक है। चले, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसको हटा दूं मैं, इसको हटा रहा हूं कि मैं क्या बोला कि ट्रांसफार्मर नहीं है तो ये इनपुट इधर आ गया। कौन सा इनपुट? ये जो वी आई लगा है, वी आई की value V M sine omega T मैं लिख रहा हूं, ये V M sine omega T लिख दिया, ठीक है। अब इसको मैं हटा देता हूं कि मुझे जगह की जरूरत है, आई रिक्वायर्ड स्पेस, ठीक है। हाँ जी, तो अब हम बात करते हैं कि ये काम कैसे करेगा। प्लीज लिसन केयरफुली, ध्यान से सुनते चलना है। दिस इज आउटपुट वोल्टेज, ठीक है। हाउ इट विल वर्क, कैसे काम करेगा। देखें, जैसे ही हमारे पास इनपुट, देखें इनपुट और आउटपुट, ये इनपुट क्या है, साइनोसोडल है। देखें आप, this is V M sine omega T. What is the omega? Omega is the frequency, जिसके आपकी जो इनपुट वेव है वो साइनोसोडल है तो उसकी फ्रीक्वेंसी है। Omega is the input frequency और वीएम इज द पीक। तो अगर मैं आपके लिए ध्यान से सुनते चलना, मैं यहाँ पे आपको वेव फॉर्म भी बना के दिखा रहा हूँ, ठीक है, वेव फॉर्म भी बना के दिखा रहे हैं, ठीक है।
देखो व्हाट इज दिस, यहां पर ठीक है, this is your input waveform, is it clear? This is your input waveform, ठीक है। अब हमको देखते चलना है। अरे क्या हो रहा है भाई, हाँ जी, okay. So this is your input waveform. Input waveform जो आपके पास है, ये इनपुट वेवफॉर्म जो आपके पास है, इसका पीक क्या होगा? VI। VI का पीक क्या है? VM। So what is the peak of this waveform? What is the peak of this waveform? That is VI. What is the peak of this waveform? ये आपके ए वेवफॉर्म जो है, इसका पीक जो है ये VI है, ये इधर जो है VM है, this is the VM and ठीक है। और एक मिनट देखें, कोई सेटिंग में चेंज हो गया क्या भाई? Now that is okay. Now and this is the minus VM, this is minus VM, understand? So what is the VM? What is VM? This, and this is the minus VM. Clear? So VM and minus VM आपको पता है, VM is the positive peak and minus VM is the negative peak. So this is the VM and minus VM. Now we have to find how this rectifier will work. ये rectifier कैसे काम करेगा ये हमको देखना है, ठीक है। अब ध्यान से देखें, इस इनपुट की positive cycle, this is the positive of the input. अरे एक मिनट, ये सेटिंग चेंज क्या हो गया, कुछ चेंज हो गया लगता है मुझे। One minute, one minute, one minute, one minute, one minute, what is the changes, why this is blinking, I am not understanding. I think हाँ हाँ जी, okay, this is positive, this is negative, this is positive and negative. हाँ जी, तो अब हम अपने कंसेप्ट पे आते हैं। क्या बोल रहा हूं मैं, देखें ये हमारा इनपुट यहाँ है, प्लीज लिसन केयरफुली, ध्यान से सुने। यहाँ पर आपने, यहाँ पर आपने क्या किया है, ध्यान से देखें, यहाँ पर आपने ए वी आई जो है इस तरह का है, देखो छोटा सा बना दिया मैंने, ठीक है। अब इस पॉजिटिव पर आपका डायोड पर यहाँ पॉजिटिव आ जाएगा और इस साइड नेगेटिव आ जाएगा। जब ये पॉजिटिव वेवफॉर्म आएगी, यहाँ पॉजिटिव आएगा, यहाँ नेगेटिव आएगा। Due to this your diode will be on. Please listen carefully, when we have the positive half cycle then diode will be on. ये क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, इसको समझ लें पहले। इसमें कोई डाउट हो, इसमें कोई दिक्कत हो तो बताएँ कि सर ये समझ में नहीं आया। मैं वापस से बोलता हूं, due to during the positive half, जब आपकी पॉजिटिव हाफ है तो यहां पॉजिटिव मिलेगा, यहां नेगेटिव मिलेगा, जिसके कारण आपका डायोड, हमें पता है डायोड के ऑन होने के लिए, डायोड ऑन होना या डायोड फॉरवर्ड वाइज में होना, इसके लिए डायोड के पी साइड पर वोल्टेज एन साइड से ज्यादा होना चाहिए। यहां पॉजिटिव है, यहां नेगेटिव है, तो ज्यादा है पी साइड पर वोल्टेज, तो डायोड इज ऑन। किसी को कोई दिक्कत? डायोड ऑन है तो क्या circuit होगा, circuit क्या होगा, मैं इस पर आता हूं, नेक्स्ट स्लाइड पर आपको समझाता हूं। देखें, ये डायोड लगा हुआ है, समझते चलना बच्चे, कोई डाउट हो तो बताएं, बिल्कुल आराम से समझा रहा हूं मैं। और this is your V M sine omega T, है ना, यहां पर आपको इनपुट पर ए ए सी इस तरह से मिल रहा है। अब हमने क्या बोला है, ध्यान से देखें, during positive half of input, input के पॉजिटिव हाफ पर diode will be on. On का मतलब है फॉरवर्ड वाइज होना, और जब डायोड ऑन होता है तो circuit यहां बना रहा हूं, डायोड जब ऑन है तो उसका circuit देखें, देखें सिंपल सा, डायोड जब ऑन है तो किस तरह से होगा देखें जरा। डायोड जब ऑन है तो वहां पर आपको पता है क्या होता है, एक शॉर्ट circuit हो जाता है। मैं आइडियल केस की बात कर रहा हूं, व्हेन डायोड इज ऑन वहां पर क्या होगा, वहां पर क्या मिलेगा आपको, शॉर्ट circuit मिलेगा। इज इट ओके और नॉट? और रिमेनिंग आपका पता है जैसा है वैसा ही रहेगा। दिस इज योर इनपुट, जहां पर आपको दिस इज आर एल और दिस इज शॉर्ट circuit, और what is this, this is V M sine omega T.
क्या ये बात समझ में आई? जो मैंने बनाया है ये समझ में आया कि नहीं आया, ये बता दो। <clears throat> इसमें कोई डाउट है तो बता दो कि सर ये नहीं आया समझ में, सर आपके ये क्लियर नहीं हुआ। सिंपल सी बात है, ड्यूरिंग द पॉजिटिव हाफ, जब आपने पॉजिटिव हाफ दिया है तो डायोड ऑन होगा, डायोड फॉरवर्ड बाइस में होगा, और जब डायोड फॉरवर्ड बाइस में होता है तो वो शॉर्ट circuit हो जाता है। मैंने इसे शॉर्ट circuit कर दिया, ठीक है क्या, उसे शॉर्ट circuit कर दिया। अब जब शॉर्ट circuit होगा तो आपको आउटपुट पर क्या मिलेगा, करंट और वोल्टेज, वो मैं जरा निकालते हैं, है ना। What will be the current I L और what will be the voltage, वो हम फाइंड करते हैं, ठीक है। और फिर हम इधर वापस से वेवफॉर्म पर आएंगे, ठीक है। तो ये हमारी पॉजिटिव साइकिल है, इस पॉजिटिव साइकिल में डायोड ऑन है, ये तो हमें समझ में आ गया। अब हम क्या करने वाले हैं, अब हम कैलकुलेशन करने वाले हैं करंट और वोल्टेज के लिए। बड़ी आसान कैलकुलेशन है, कोई ज्यादा बड़ा काम नहीं है। हम ऑलरेडी डायोड circuit के क्वेश्चंस में ये कर चुके हैं। I L यहाँ पर आप, यहाँ पर पॉजिटिव है, यहाँ पर नेगेटिव है, यहाँ पर आप के वी एल लगाएंगे तो आप देखेंगे जो इधर जो करंट मिलने वाला है I L, that is equal to input voltage V M sine omega T upon R L. किसी को कोई दिक्कत? सिंपल सा, आई बराबर ए वोल्टेज है, ए रेजिस्टेंस है, तो आई बराबर V upon R L. This is the simple thing, this is the simple thing, is it okay? तो आई बराबर V M upon R L, ये आ गया हमारा। अब यहां पर पीक की बात करें तो I L, please listen carefully, I L is equal to I M sine omega T लिख दिया मैंने। अब आप बोलो सर ये I am क्या चीज है? बच्चे आपको पता होगा, क्या पता होगा कि यहां पर जो लिखा रहता है डेट इज पीक, यहां पर जो लिखा रहता है वो पीक होता है, है ना। और यहां पर V M upon R L is the peak current, current का पीक ये है, पता है साइनसोइडल करंट में पीक होता है, that is the peak, this is the peak, ठीक है ना। तो हमारे लोड करंट का peak I M sine omega T है, लोड करंट हमने निकाल दिया, जहां पर what is the I M, I M is the peak load current, peak load current है, और पीक लोड करंट की वैल्यू क्या निकाली, V M upon R L. What is the V M, input का जो पीक है आर एल से डिवाइड कर दिया, डेट इज आई एल। अब आपको वी ओ निकालना है, बड़ा आसान है, हम निकाल चुके हैं। What is the V O, output voltage निकालना है, इसमें करंट पता है, रेजिस्टेंस पता है, V is equal to I into R.
आपको आउटपुट वोल्टेज निकालना है, करंट और रेजिस्टेंस है, तो what is the VO? VO is equal to I L into R L. बड़ा आसान है, बिल्कुल बेसिक बेसिक सा है, K V L K C L type चीजें चल रही हैं। तो इस I L में आर एल से मल्टीप्लाई कर दो, ए I L और आर एल मल्टीप्लाई कर दोगे तो V O is equal to I M sine omega T. और आप अगर ध्यान से देखें तो कुछ भी नहीं है, जो इधर है वही मिल जाएगा। क्या है मिल जाएगा बता देता हूं मैं। देखें I am में आर एल से आर एल कट जाएगा तो V O equal to V M sine omega T, जो इधर मिल रहा है वही मिलेगा, क्योंकि सिंपल सी बात है, वो तो मैं निकाल रहा हूं, निकालने की जरूरत ही नहीं है मुझे। क्यों नहीं है कि भैया वोल्टेज जब पैरेलल में है तो सिमिलर मिलेगा, करने की जरूरत ही नहीं है, पर करके दिखा दिया आपको, नहीं तो बहुत से बच्चे बोलेंगे सर कैसे करते हैं क्या करते हैं, बट वी डोंट रिक्वायर, क्योंकि कोई भी वोल्टेज यहाँ ड्रॉप नहीं हो रहा है, पूरा का पूरा वोल्टेज लोड पर आ रहा है। आपको पता होगा कि जब पैरेलल होता है, दो circuit की ब्रांचेस पैरेलल हैं तो वोल्टेज सिमिलर होता है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो आपका आउटपुट वोल्टेज जो मिलेगा that is V M sine omega T input voltage के बराबर। और यहां से भी आपको दिख रहा है I M into R L, I M में आर एल का मल्टीप्लाई कर दो तो वी एम बचेगा। तो पॉजिटिव हाफ, अब ध्यान से सुने, मैं आपने जो करंट निकाला, <clears throat> जो वोल्टेज निकाला, ठीक है, वो एक साइनोसोडल ही है। This is the sinusoidal, this is sinusoidal, ठीक है, क्लियर है। तो आप इसके लिए वेवफॉर्म बना सकते हैं? हाँ जी सर, बिल्कुल बना सकते हैं। देखें, ठीक है, जरा एक बार बताएं जरा किस तरह से होना है, ध्यान से सुनते चलना है बस, ठीक है। पॉजिटिव हाफ में आप देखें, आपको यहां पर अगर आप करंट के लिए बना रहे हैं तो आपको वेवफॉर्म मिलेगी इस तरह से, और इसका पीक जो होगा that is I am, current के लिए अगर बना रहे हो। और अगर वोल्टेज के लिए बना रहे हो तो कोई बात ही नहीं है, बिल्कुल ऐसे ही आपको वोल्टेज के लिए भी मिल जाएगा। और वोल्टेज के लिए भी आपको यहाँ पर क्या मिलेगा बच्चे, यहाँ पर सिमिलर, सिमिलर आपको जो यहाँ वी एम था वही यहाँ वी एम मिलेगा, पीक सिमिलर होगी। तो दिस इज आउटपुट करंट, ये आउटपुट करंट है, ये आउटपुट वोल्टेज है, है ना, I L और वी एल पॉजिटिव हाफ में, आइडियल केस में, ठीक है। Now in negative half what happened, in negative half Okay, during the negative half, please see, during the negative half, जब आपका नेगेटिव हाफ यहां पर आएगा, जब नेगेटिव हाफ आएगा, ध्यान से देखें, this is your negative half. जब नेगेटिव हाफ आएगा तो क्या होगा, ड्यूरिंग द नेगेटिव हाफ आप देखें ये नेगेटिव इधर मिलेगा, पॉजिटिव इधर मिलेगा। इस नेगेटिव हाफ की बात हो रही है, इनपुट के नेगेटिव हाफ पर यहां नेगेटिव होगा, यहां पॉजिटिव होगा और डायोड ऑफ हो जाएगा। किसी को इसमें कोई दिक्कत हो तो बताए। अरे मैं तो ये पहली क्लास में बता दिया था, बिल्कुल बच्चे जैसी बात है। डायोड इधर नेगेटिव है, इधर पॉजिटिव है, डायोड रिवर्स वाइज होगा और रिवर्स वाइज में डायोड ऑफ होता है। ऑन मतलब फॉरवर्ड वाइज और ऑफ मतलब रिवर्स वाइज। इसमें किसी को कोई दिक्कत है तो बताए सर ये क्या कर रहे हो आप, ठीक है। तो during the negative half, during the negative half यहां नेगेटिव होगा, यहां पॉजिटिव होगा, क्योंकि नेगेटिव हाफ में वेवफॉर्म में नेगेटिव पॉजिटिव इधर आ गया, तो यहां नेगेटिव यहां positive, diode will be off. और जब डायोड ऑफ होगा तो circuit क्या बनेगा, मैं आपके लिए बना देता हूं। दिस इज ऑन कंडीशन, ये जो कैलकुलेशन है ये ऑन है और फॉरवर्ड वाइज में है। Now the next is when during, दिख रहा है क्या, during negative half of input, during negative half of input, very good दिख रहा है, diode will be off, diode off हो जाएगा। आइडियल केस की बात हो रही है ना, डायोड विल बी ऑफ। और जब डायोड ऑफ होगा तो आपका जो circuit बनेगा, वो जो circuit बनेगा, जो देखें जरा, circuit डायोड ऑफ हो गया मतलब वो ओपन circuit हो गया। ये तो आपको मैंने बताया था कि जब डायोड ऑफ होता है तो वो ओपन circuit हो जाता है। This is your R L और इसके across voltage. During negative half diode, half of input, diode will be off, diode off हो जाएगा। और ऑफ का मतलब क्या है, diode will be open circuit. Off का मतलब है ये ओपन circuit हो जाएगा। किसी को दिक्कत तो नहीं है, ओपन circuit हो जाएगा। अब जब डायोड ओपन circuit हो गया बच्चे, तो आपको आउटपुट में कोई करंट मिलेगा? नहीं भाई, कोई करंट नहीं मिलेगा। आउटपुट में कोई वोल्टेज मिलेगा? आउटपुट वोल्टेज मिलेगा? नहीं, कोई वोल्टेज नहीं मिलेगा। यहां पर आपका इनपुट है वीएम साइन ओमेगा टी। अब यहां पर आउटपुट में जब यहां ओपन है तो कोई करंट फ्लो नहीं होगा, करंट जीरो है तो वोल्टेज भी जीरो होगा, आउटपुट पर वोल्टेज जीरो होगा। तो ड्यूरिंग द नेगेटिव हाफ आप देखेंगे आपको यहां पर कुछ भी नहीं मिलेगा, जीरो मिलेगा।
किसी को कोई दिक्कत नहीं, कोई समस्या वाली बात ही नहीं है सर, आसान है। अब during the positive half again the similar thing, during the positive half फिर वही प्रोसेस होगी जो हम यहाँ पढ़ चुके हैं। पॉजिटिव हाफ में डायोड ऑन होगा, ऑन होगा तो ये करंट वोल्टेज आ जाएगा, और सिंपल सा यहाँ पर जो हमने किया फिर वही हमें वेव फॉर्म मिलेगी, उतनी ही पीक की मिलेगी, इसकी पीक I am है और फिर वही वोल्टेज मिलेगा, उतने ही पीक का मिलेगा। यहां पर जीरो, यहां पर। समझ में आ रहा है बच्चे, समझ में आ रहा है? बड़ी आसान सी बात है, कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं बता रहा हूं मैं, ठीक है। यहां पर जो करंट का पीक है डेट इज आई एम, और यहां पर जो वोल्टेज का पीक है that is V M. Again the similar thing, diode जब रिवर्स वाइज में आएगा तब आपको आउटपुट जीरो, करंट और वोल्टेज जीरो। तो क्या समझ में आया यहां से? आपको यहां से देखने में समझ में आ रहा है कि half wave के लिए आपका circuit काम कर रहा है, Rectifier काम कर रहा है। प्लीज लिसन केयरफुली, आपका output half wave positive half के लिए काम कर रहा है। डायोड को पलट दो तो नेगेटिव हाफ के लिए काम करेगा। इट इज नॉट नेसेसरी कि हमेशा पॉजिटिव हाफ के लिए ही काम करता है। किसी बच्चे के दिमाग में जो बना है कि सर क्या हमेशा पॉजिटिव हाफ के लिए काम करता है, नहीं भाई। डायोड को अभी ऐसा लगा दिया, अगर मैं डायोड को यहां पर ऐसा लगा दूं तो ये नेगेटिव हाफ के लिए काम करेगा, यहां पर पॉजिटिव के लिए जीरो मिलेगा, नेगेटिव के लिए आपको मिलेगा, पॉजिटिव के लिए जीरो, नेगेटिव के लिए मिलेगा, ठीक है। तो कहने की बात है कि आपको इनपुट की half wave के लिए ही आउटपुट मिलेगा, चाहे वो पॉजिटिव हाफ हो चाहे वो नेगेटिव हाफ हो। अगर पॉजिटिव हाफ मिल रही है तो नेगेटिव पर जीरो मिलेगा, और अगर नेगेटिव हाफ मिल रही है तो पॉजिटिव पर जीरो मिलेगा। So this is the reason इसको half wave Rectifier बोलते हैं, because we get the output for the half wave of input. इसमें कोई दिक्कत परेशानी? ठीक है, आसान सी बात है। तो यहां तक आपको एक बात समझ में आ गई कि इसको half wave Rectifier क्यों बोलते हैं, और आपको ये भी समझ में आ गया कि इनपुट ये है तो आउटपुट कैसे बनता है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है आपको। अब बात आती है छोटी-छोटी बातों की, जैसे हमने पूछ लिया कि कंडक्शन एंगल बता दो भाई half wave Rectifier का क्या है, हमने पूछ लिया आउटपुट फ्रिक्वेंसी जिसको रिपल फ्रिक्वेंसी भी बोलते हैं वो बता दो भैया क्या होती है इसके लिए। फिर हमने पूछ लिया रिपल फैक्टर बता दो, फॉर्म फैक्टर बता दो, क्रस्ट फैक्टर बता दो, एफिशिएंसी बता दो, ट्रांसफर यूटिलाइजेशन फैक्टर बता दो, इसके लिए पीआई भी बता दो। अब हमें ये सब पढ़ना है जो मैंने अभी बोला। अभी तक तो आपने डायोड को समझ, अभी तक तो आपने circuit को समझा कि ये किस तरह से काम करता है, ठीक है, समझ में आया बच्चे? वेरी गुड। अब एक इंपॉर्टेंट बात और सुन लो, ठीक है, क्या कि अभी हम डायोड को आइडियल मान रहे हैं और आगे जो भी कैलकुलेशन कर रहे हैं सब आइडियल के लिए ही कर रहे हैं।
अभी किसी को लगे दिमाग में कीड़ा आए कि नहीं सर प्रैक्टिकल के लिए हो, और बताओ सर कैसे करोगे काम, है ना, आ सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, दिमाग तो दिमाग है, कुछ भी हो सकता है, वेरी गुड, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब अगर ये डायोड प्रैक्टिकल होता देन व्हाट हैपन, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर ये डायोड प्रैक्टिकल होता तो क्या होता, अभी बता देता हूं मैं क्या होता है। देखो जरा, यहां पर आपका इनपुट लगा हुआ है, ये इनपुट मैं मान लेता हूं, है ना, ट्रांसफार्मर की जगह मैं इनपुट बना देता हूं direct V M sine omega T, है ना, किसी को दिक्कत तो नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और यहां पर लोड बना देता हूं। अब आप ये बताओ, जब डायोड, जब डायोड हमारा प्रैक्टिकल होता है तो क्या होता है? भैया मैं बता चुका हूं, जब डायोड प्रैक्टिकल है तो डायोड के इक्विवेलेंट circuit हम डिस्कस कर चुके हैं, वहां पर एक वोल्टेज दिखेगा और एक रेजिस्टेंस दिखेगा, that is forward resistance R F, और that is the cut in voltage V gamma, और ये आपका इनपुट है। मैं यहाँ पे ज्यादा डिटेल में नहीं जा रहा हूँ प्रैक्टिकल के लिए, क्योंकि आपको सब कुछ निकालना आइडियल के लिए ही है, जो form factor, ripple factor, efficiency, सब कुछ हम आइडियल के लिए ही निकालेंगे। अगर किसी के दिमाग में कीड़ा आ जाए कि सर हमें प्रैक्टिकल के लिए भी कैसे करेंगे, अरे भाई कोई दिक्कत ही नहीं है, लो ये प्रैक्टिकल आ गया, अभी मैं बता देता हूँ, ये प्रैक्टिकल आ गया। अब प्रैक्टिकल के लिए ध्यान से सुने, आपको करंट निकालना है, this is the current practical के लिए, और करंट निकल आया, इन दोनों का मल्टीप्लाई कर दोगे तो आउटपुट वोल्टेज निकल आएगा। अब भाई कोई बंधु भाई मेरा क्या यहां पर करंट निकाल पाएगा? करंट निकाल पाओगे? बिल्कुल निकल आएगा सर। करंट निकालने के लिए सिंपल सी बात है, यहां पर केवीएल लगाओ आप, और केवीएल लगाओगे तो आपको लोड करंट मिल जाएगा। इज इट ओके? समझ में आ रहा है? केवीएल लगाओगे तो लोड करंट आपको देखने को मिलेगा। सिंपल सी बात है, कहां लिख दूं मैं, कहां लिख दूं, यहीं लिखूं कि नेक्स्ट पेज पे ले लूं, है ना, यहां लिख देता हूं साइड में। देखिए बच्चे, यहां साइड में लिख रहा हूं ये बात प्रैक्टिकल के लिए। डायरेक्ट लिख दूं क्या? डायरेक्ट लिख दूं, केवीएल लगाने पर, ठीक है, ये जो मैं लिख रहा हूं ध्यान से देखना, ये प्रैक्टिकल के लिए लिख रहा हूं, यहां इसलिए लिख रहा हूं कि बोर्ड पर साइड में दिख जाएगा। इधर आप केवीएल लगाओगे तो this is V M sine omega T minus V gamma. मैं I L लिख रहा हूं, I L लिख रहा हूं, ठीक है, I L लिख रहा हूं, कौन से कलर के पेन से लिख दूं जल्दी बताओ, येलो ले लेते हैं। I L is equal to, is it visible? S visible है। V M, V I, V I क्या है? V M sine omega T minus V gamma, V M Sine omega t minus V cut in voltage upon resistance R F plus R L. इसमें कौन सी बड़ा तीर मार दिया, लो। बस ये कैलकुलेशन थोड़ी टफ हो जाती है, इसलिए हम आइडियल की बात करते हैं, सब कुछ आइडियल के लिए ही याद करते हैं, ठीक है ना, पर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दिस इज आई एल, ये आई एल आ गया, क्या दिक्कत वाली बात है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और इसमें अगर कोई बोले कि सर आई एल जो आया, इसमें आप इसको पीक करंट निकालो, इसका पीक करंट क्या होगा, आई एल बराबर I M dash sine omega T. और इस केस में जो पीक करंट आएगा, पिछले वाले में पीक करंट तो V M upon R L आ गया था, V M upon R L, यहां पर पीक करंट क्या आएगा, ध्यान से देखें, यहां पर मैं I am डैश लिख रहा हूं, पीक करंट होगा V M minus V gamma upon R F plus R L. Please listen, यहां पर जो पीक करंट आएगा I M dash, I M dash is equal to V M minus V gamma cut in voltage upon R F plus R L. यहां पर ये होगा पीक करंट I am dash. और एक बात फिर आपको दिख रही होगी कि peak current I M dash practical में जो आइडियल था उससे कम आएगा। समझ में आ रहा है? यहां पर क्या था आइडियल के केस में V M upon R L, और इधर देखो वी एम में से कुछ घट रहा है और नीचे कुछ बढ़ रहा है, तो यहां से इतना तो अपन समझ ही पा रहे होंगे, इतना तो सबको समझ में आ रहा होगा कि ये V M upon R L बड़ा है कि वी एम में से कुछ घटा दो और ये बड़ा है। सिंपल सी बात है, ये बड़ा होगा। तो पीक करंट आइडियल के केस में ज्यादा होता है, प्रैक्टिकल के केस में कम होता है। तो किसी भाई बंधु को ये भी है, बिल्कुल सही बात है, क्या पता है क्वेश्चन आ जाए, मैं लिख देता हूं, है ना, लिख देता हूं, ठीक है, लिख देता हूं, नया ही पेज ले लेते हैं, क्यों फालतू में, नया पेज लो यहां से, ठीक है। I M is greater than I M dash. What is the I M? It is the peak current, peak current in ideal. What is the I M dash? I M dash is the peak current in practical. अब एक और बात है, अब आप प्रैक्टिकल की बात कर ही रहे हो तो एक और बता दूं आपको, एक और बात बता दूं, यहां पर ओरिजिनल वेवफॉर्म में कोई चेंज आएगा? बताओ भाई, देखें भाई, अब आप प्रैक्टिकल की बात कर रहे हो तो एक और बात देख लें जल्दी फटाफट जरा सा, कि आपका डायोड आइडियल केस में कब ऑन होता है, ध्यान से देखें, आइडियल केस में क्या हो रहा है, ध्यान से समझे, ध्यान से देखें। जब आपका इनपुट ग्रेटर देन है जीरो से, ठीक है, तो आपका डायोड जो है वो ऑन हो जाएगा। और जब इनपुट जीरो से कम है डायोड ऑफ हो जाएगा। ये बात हो गई किसकी, आइडियल केस की। देखो अभी तो आपके लिए बनाया, ये वेवफॉर्म बनाई तो है। जब इनपुट जीरो से ज्यादा डायोड ऑन, जब इनपुट जीरो से कम diode off. But practical case में डायोड को ऑन होने के लिए कितना वोल्टेज चाहिए? आपको पता है डायोड को ऑन होने के लिए कट इन वोल्टेज के बराबर चाहिए। डायोड ऑन कब होता है प्रैक्टिकल केस में? जब तक आपका इनपुट एक कट इन वोल्टेज के ऊपर ना आ जाए। समझ में आया? Very good. आपका इनपुट जब एक कट इन वोल्टेज वी गामा है, जब इनपुट इससे ऊपर आएगा तभी आपका ये जो circuit है, जो circuit है प्रैक्टिकल वाला काम करेगा। Please listen carefully, practical case में डायोड ऑन तब होगा जब इनपुट आपका कट इन वोल्टेज से ज्यादा हो जाए, हमें पता है। तो यहां पर आपको this is for the ideal, और अब मैं यहां पर लिख रहा हूं प्रैक्टिकल के लिए, तो वी आई जब ग्रेटर देन होगा वी गामा से तब हमारा डायोड ऑन होगा, और जब V I less than equal to होगा वी गामा के, डायोड ऑफ हो जाएगा। समझ में आ रहा है? जब इनपुट वी गामा से बड़ा है diode on, input V gamma से छोटा है diode off. This is for the practical. ये भी याद कर लो, किसी को कोई दिक्कत हो तो बता दे। ये आइडियल है, ठीक है। बस सिंपल सी बात है, आइडियल और प्रैक्टिकल में कोई दिक्कत नहीं है। आइडियल और प्रैक्टिकल में इतनी सी दिक्कत है, आइडियल में ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, प्रैक्टिकल में greater than cut in voltage होना चाहिए। बस सिंपल सी बात है, पता है हमको, है ना, सिंपल। तो यहां पर एक बात क्लियर हो गई, और ये भी मैंने बता दिया, ये आइडियल के लिए लिखा है, ए प्रैक्टिकल के लिए लिखा है। प्रैक्टिकल केस में आपका I am dash peak current कम होता है, ठीक है, प्रैक्टिकल केस में पीक करंट कम होता है। तो वेवफॉर्म बना दूं क्या मैं आपके लिए प्रैक्टिकल के केस में? देखें आइडियल केस में वेवफॉर्म यहीं से जीरो से ही स्टार्ट हो गई और जीरो पर ही खत्म हुई। प्रैक्टिकल केस में वेवफॉर्म, हाँ जी वेरी गुड, समझ में आ रहा होगा आपको, वेरी गुड। ये जो दूसरी बनी है, समझ में आ रहा है? बिल्कुल छोटा सा डिफरेंस दिख रहा होगा क्या? ये सब दिख रहा है आपको? हाँ जी दिख रहा है, दिख रहा है। ये जो लिखा है, ये जो भी गामा आ गया, व्हाट इज दिस? ये जो मैंने बनाया, ये क्या कर दिया मैंने? ये देखो यहां पर ये वेवफॉर्म यहां से स्टार्ट होगी, वी गामा से ऊपर होगा तब।
समझ में आ रहा है ये मैं क्या किया, यहां पर वी गामा जो था उसको नीचे लेके आया, इसके बाद वेवफॉर्म स्टार्ट हुई है। प्रैक्टिकल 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 इसकी बात हो रही है अभी। और ये मैंने कम बनाया, इसका पीक जो पहले बनाया था डेट इज आइडियल, और दूसरा है प्रैक्टिकल, और हमने अभी डिस्कस किया है प्रैक्टिकल का जो पीक है I am dash वो कम है, अभी तो लिखा हमने I am dash, this is the peak, I am dash is less the I am, इसलिए मैंने उसे नीचे बनाया। दिख रहा है बच्चे? बिल्कुल दिख रहा है। I am dash, this is the I am dash जो दूसरे कलर से बना हुआ है, ये I am dash है। I am dash पहले जो आइडियल में कम बनाया, इसलिए आपको इस तरह से है। तो कभी-कभी बुक्स में प्रैक्टिकल के लिए आपको ये भी देखने को मिलेगा, आइडियल में ये दिखेगा। ठीक है, चलें भाई, अब तो बहुत बात हो गई आइडियल प्रैक्टिकल की, अब हम आ जाते हैं अपनी चीजों पर। कंडक्शन एंगल क्या है? What is the conduction angle? Conduction angle क्या होता है कि आपका डायोड कितने एंगल के लिए कंडक्ट करे, circuit कितने एंगल के लिए कंडक्ट करता है। बताओ बताओ, कोई बता पाएगा कंडक्शन एंगल? देखें कंडक्शन एंगल, अब हम सब आइडियल के लिए बात करेंगे, हम सब आइडियल के लिए बात करने वाले हैं। प्रैक्टिकल तो मैंने आपको बता दिया, सब कुछ आइडियल के लिए ही बात होने वाली है। ठीक है, जरूरत किसी को लगे तो मैं प्रैक्टिकल के लिए कुछ बता दूंगा, अदरवाइज सब कुछ आइडियल है। हालांकि जितना डीप आप जाओगे, पूरा आइडियल के लिए एनालिसिस कर लो और प्रैक्टिकल के लिए भी कर लो, बट नॉट नेसेसरी, एग्जाम में आता ही नहीं है, तो क्यों फालतू पढ़ें। देखो पढ़ाई करने का भी एक तरीका होता है, ऐसा नहीं है कि कुछ भी आए साए पढ़ते रहो। जितना एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी है, मेरा मानना है उससे दो स्टेप ऊपर पढ़ के चलो। समझ में आ रहा है? जितना एग्जाम के लिए जरूरी है उससे दो स्टेप ऊपर पढ़ लो, पर ऐसा नहीं है एग्जाम में आता एबीसीडी है और पढ़ लो आप पूरी इंग्लिश की ग्रामर। अब कोई बोले कि सर अगर एबीसीडी आता है और मैं पूरी ग्रामर पढ़ लूं तो एबीसीडी तो अटेम्प्ट हो जाएगा। बिल्कुल हो जाएगा भाई, आप जब ऊपर का लेवल का पढ़ रहे हो तो नीचे के क्वेश्चन तो कर ही लोगे, पर क्या आपके पास इतना टाइम है कि आप हर एक सब्जेक्ट को इतने हाई लेवल पर तैयार कर लो? तो एग्जाम को प्रिपेयर करने का सबसे पहला तरीका है कि जितना एग्जाम के लिए जरूरी है पहले उतना पढ़ें, फिर अगर टाइम बच रहा है तो उससे थोड़ा सा ज्यादा पढ़ लें, और फिर टाइम बच रहा है तो थोड़ा और पढ़ लें, इसके बाद टाइम नहीं बचता है। अभी तक तो मेरे पिछले, आज 2023 चल रहा है, दो हज़ार आठ, 2008 से मैं पढ़ा रहा हूं। अब आप समझ लो लगभग लगभग पंद्रहवां साल पढ़ाने को है। ठीक है, 2008 में मैंने बीटेक किया था, देन एमटेक किया हुआ है। ठीक है, तब से फ्रॉम 2008 टू 2011 थ्री ईयर कॉलेज में पढ़ाया हुआ है, इंजीनियरिंग कॉलेजेस जो होते हैं, ठीक है। Then after that I am teaching for a GATE, engineering services, AE, JE आपके लिए। तो पिछले इतने सालों के एक्सपीरियंस से तो ऐसा कोई बच्चा ही नहीं मिला है कि जो बोले कि सर मैंने बहुत हाई लेवल पर पूरी एग्जाम, पूरे सब्जेक्ट प्रिपेयर कर लिए। ऐसा टाइम होता ही नहीं है। आपको सब सब्जेक्ट पढ़ने हैं, आठ दस सब्जेक्ट हैं, फिर उनका रिवीजन करना है, फिर प्रैक्टिस करना है क्वेश्चंस की, इतना टाइम बचता ही नहीं है। तो जितना जरूरी है उतना ही पढ़ना है, ठीक है। उसके बावजूद भी हम कुछ कुछ पढ़ते जा रहे हैं। तो यहाँ मैंने क्या बताया, कंडक्शन एंगल क्या है। कंडक्शन एंगल का मतलब है, जैसे suppose this is zero, this is pi, समझ में आ रहा है? दूसरे कलर के पेन लूं क्या? हाँ जी भाई, हाँ, ये आपका पाई आ गया, ये टू पाई आ गया, ये समझ में आ रहा है, ठीक है, पाई टू पाई। अब आपका ये डायोड कितने देर के लिए कंडक्ट कर रहा है, जीरो से पाई के लिए कंडक्ट कर रहा है, पाई से टू पाई के लिए ऑफ है। तो what is the conduction angle for the diode और circuit? Conduction angle is pi. Conduction angle कितना है, पाई है, क्योंकि पाई के लिए ऑन हो रहा है, पाई से टू पाई के लिए ऑफ हो रहा है। और अगर किसी को इच्छा है कि सर प्रैक्टिकल के लिए भी बता दो, भाई प्रैक्टिकल के लिए कंडक्शन एंगल पाई से कम होगा। क्यों? क्योंकि इतने में आपका डायोड कंडक्ट नहीं कर रहा है, ये जो, जो कट इन वोल्टेज था we gamma यहां तक। तो for the practical conduction angle is less than pi and for the ideal conduction angle is pi, ठीक है, ये क्लियर हुई, वेरी गुड। आउटपुट फ्रीक्वेंसी क्या होगी सर? आउटपुट जो आपका ये आ रहा है इसकी फ्रीक्वेंसी अगर आप देखें इनपुट की फ्रीक्वेंसी के बराबर ही है। What is the input frequency? Please listen carefully. What is the input frequency? ये आपका इनपुट है, ये आपका इनपुट था, इनपुट की वैल्यू है V M sine omega T और फ्रीक्वेंसी ओमेगा से देखते हैं, ये सबको पता होगा। अब हम आउटपुट की फ्रीक्वेंसी देख लेते हैं। ये आपने आउटपुट निकाला, आउटपुट की फ्रीक्वेंसी देख लो। ये जो, ये इस कलर में जो है, ये आप देखें, ये हमारा आइडियल केस में आउटपुट की फ्रीक्वेंसी देख लो, ओमेगा ही दिख रही है कि नहीं दिख रही है, देख लो, समझ लो, किसी को कोई दिक्कत हो तो बताओ। आउटपुट फ्रीक्वेंसी ओमेगा ही है, इनपुट फ्रीक्वेंसी भी ओमेगा है, आउटपुट फ्रीक्वेंसी, ये इनपुट फ्रीक्वेंसी ओमेगा है, आउटपुट फ्रीक्वेंसी भी ओमेगा है। तो क्या समझ में आया? Output frequency is equal to the input frequency. Output frequency को रिपल फ्रीक्वेंसी भी कहते हैं। तो ripple frequency is equal to the input frequency. किसी को कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, बिल्कुल कोई परेशानी नहीं है। और प्रैक्टिकल के केस में भी आउटपुट फ्रीक्वेंसी इनपुट के बराबर ही होती है। प्रैक्टिकल केस में पीक घट जाता है, प्रैक्टिकल के केस में पीक वैल्यू घट जाती है, बट फ्रीक्वेंसी सिमिलर रहती है। ये प्रैक्टिकल का एनालिसिस हमने यहां पर किया था, ये प्रैक्टिकल है, किसी को कोई दिक्कत हो, ये प्रैक्टिकल हो रहा है, ये हमारा आइडियल, बाकी सब जगह आइडियल ही है, ये आइडियल है। और ये छोटा सा प्रैक्टिकल की I am dash के लिए मैंने यहां लिख दिया था प्रैक्टिकल।
ठीक है, है ना। और ये हमारा आइडियल और प्रैक्टिकल में डायोड कहाँ ऑन ऑफ था वो भी मैंने लिख दिया था, समझे बड़े प्रेम से, ये ऑन ऑफ प्रैक्टिकल लिख दिया था, और डायोड जब ऑफ हो रहा था तो ये लिख दिया था। अब हम बात कर लेते हैं जो हमने लिखा बोला है वो लिख देते हैं। कंडक्शन एंगल, कंडक्शन एंगल कितना है कंडक्शन एंगल भैया? कंडक्शन एंगल सर पाई है आइडियल के केस में, आइडियल के केस में। और प्रैक्टिकल के केस में कोई दिक्कत? प्रैक्टिकल लिख नहीं रहा हूं पर आप बोल रहे हो तो लिख दे, pi minus two theta, theta एक थीटा यहां पे, एक थीटा यहां पर। आउटपुट फ्रीक्वेंसी जिसको आप रिपल फ्रीक्वेंसी भी कहते हो, क्योंकि रिपल फ्रीक्वेंसी समझ में आ रहा है, आउटपुट पर जो मिलता है एसी, वैसे तो नहीं मिलना चाहिए, लास्ट लेक्चर में हमने बड़े डिटेल में पढ़ा है कि आउटपुट पर हमें कुछ नहीं मिलना चाहिए, एसी का कोई भी पार्ट नहीं मिलना चाहिए, प्योर डीसी ही मिलना चाहिए। बट हमें आउटपुट पर कुछ मिलता है तो जो फ्रीक्वेंसी आउटपुट पर एसी की है वो रिपल फ्रीक्वेंसी कहलाएगी। Output frequency is equal to omega, that is the input frequency. Input और आउटपुट फ्रीक्वेंसी सिमिलर होती है, तो ये दोनों के लिए एक ही बात है, आइडियल प्रैक्टिकल दोनों में काम करेगा। तो बच्चे यहां तक तो हमने बड़ी बेसिक बेसिक बात कर ली। अब हम आ जाते हैं किसमें, अब हम आ जाते हैं एक ट्रांसफर कर्व और देख लो, फिर आगे ट्रांसफर कर्व और देख लेते हैं, फिर हम आगे इसकी बात करते हैं। ट्रांसफर कर्व यहां पे बनाऊंगा मैं, यहां बहुत नहीं, यहां नहीं, यहां बनाता हूं, यहां बढ़िया लगेगा। Transfer curve, it is the curve between input and output, ठीक है। आइडियल केस में देखें, आइडियल केस में आपका वीओ किसके बराबर हो जा रहा था, वीआई के बराबर, और यहां पर जीरो था। अरे ये क्या बना दिया सर, ये क्या लिख दिया आपने? अरे भाई ध्यान से देखो, आइडियल केस में आपका आउटपुट वोल्टेज वीआई के बराबर था कि नहीं था? ये देख लो जरा। आइडियल केस में आउटपुट वोल्टेज इनपुट वोल्टेज के बराबर था कि नहीं था? यही तो मैंने लिखा था अभी। ट्रांसफर कर्व बना रहा हूं आपके लिए, फिर हम बाकी कैलकुलेशन करेंगे रिपल फैक्टर वगैरह की। तो आपका आउटपुट वोल्टेज वीआई के बराबर है कि नहीं है? बिल्कुल है सर, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं दिख रही है इसमें तो, है ना। आपको साफ साफ दिख रहा है कि आ, हमारा आउटपुट वोल्टेज इनपुट वोल्टेज के बराबर है। यहां हमने कैलकुलेशन की थी आइडियल केस में, आइडियल की बात हो रही है, पूरा आइडियल ही चल रहा है, प्रैक्टिकल तो छोटा सा कैलकुलेशन था। आइडियल केस में I M sine omega T, I L आ गया था और V O is equal to J मैंने किया था, और मैंने क्या बोला I am और आर एल को मल्टीप्लाई करोगे तो V M sine omega T मिलेगा, तो V O is equal to V I. और यहां भी समझ में आ रहा था कि दोनों पैरेलल है तो सिमिलर वोल्टेज मिलेगा। यही बात तो मैं यहां लिख रहा हूं, किसी को दिक्कत तो नहीं है, यही तो मैंने यहां लिखा है कि आइडियल केस में output voltage is equal to V I होगा और आपका जब डायोड ऑफ है तो आउटपुट वोल्टेज जीरो होगा। अब मुझे ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स बनाना है। अरे बड़ा आसान है सर, अभी बना देता हूं, ये जरा सा हटा दूं, जगह चाहिए। हाँ जी, ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स किस किस के बीच में बनता है? ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स बनता है आपका VO and VI। Is it clear और नॉट? ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स मतलब कि आपका आउटपुट और इनपुट के बीच में क्या रिलेशन है, ठीक है, that is the transfer characteristics, that is the transfer characteristics, ठीक है। VI यहां पर ले लो, VO यहां पर, ठीक है, this is the transfer characteristics. ये VI यहां पर जीरो है, इसके बाद बढ़ रहा है, इसके बाद घट रहा है। हाँ जी, तो अब आप जरा इसको ध्यान से देखें किस तरह से ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स आने वाला है। देखो सिंपल सी बात है बच्चे, जब आपका VI जीरो से बड़ा है इस रीजन में तो आपका आउटपुट इनपुट के बराबर है। क्या दिक्कत वाली बात है? आउटपुट इनपुट के बराबर है मतलब स्लोप वन है। जब VI जीरो से बड़ा है तो VO is equal to VI लिख रखा है आपने, बिल्कुल लिख रखा है जी हमने, ठीक है। तो आपका VO और VI बराबर है तो स्लोप वन होगा। This is the slope is equal to one. किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है? स्लोप वन क्यों कर दिया सर? भाई स्लोप तो वन होगा, जब VO और VI के बीच में बना रहे हो तो दोनों बराबर हैं तो स्लोप वन होगा। और जब VI जीरो से छोटा है तब क्या होगा? कोई दिक्कत नहीं है, तब ये जीरो रहेगा। ये लिखा है आउटपुट जीरो। तो this is the transfer characteristics in this case. अभी कोई बोले सर प्रैक्टिकल में और बता दो, जरूरत नहीं है, पर आपको लग रहा है तो बता देता हूं। आइडियल केस में ये है, अभी किसी को प्रैक्टिकल का भी लग रहा है कि नहीं सर प्रैक्टिकल और बता दो जरा सा, मजा आ जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मजे लो। दिस इज VI और दिस इज VO। अब प्रैक्टिकल केस में आपका डायोड V गामा से ऊपर होगा जब VI, suppose this is V gamma, यहां पर V गामा है, प्लीज लिसन केयरफुली, यहां पर V गामा है। जब आपका VI V गामा से ऊपर होगा तब आपका आउटपुट वोल्टेज जो है ये अब आउटपुट वोल्टेज V इन I से कम होगा। क्यों कम होगा भाई, क्यों कम होगा सर, आप क्यों कम कर रहे हो? इसलिए कम कर रहे हैं कि अभी हमने कैलकुलेशन किया प्रैक्टिकल के लिए, ये I am डैश निकाला था और हमने बोला था I am डैश किससे कम है, अभी हमने बताया था I am dash I am से कम है, इसलिए वी एम डैश भी वी एम से कम होगा। वी एम डैश, वी एम क्या है? इनपुट का पीक। वी एम डैश क्या है? आउटपुट का पीक प्रैक्टिकल में।
This is V M dash. ये जो छोटा सा दिख रहा है ये वी एम डैश है, यहाँ ये I am dash हो गया। जो ये दूसरे कलर का बनाया ना जिसका पीक घटा दिया है, ये प्रैक्टिकल के लिए, बार बार बोल रहा हूं, जो पीक घट के दूसरी वाली वेवफॉर्म बनी है डेट इज प्रैक्टिकल। यहां वोल्टेज के लिए है, यहां करंट के लिए है, और it is less than the V I. V I का पीक वी एम है, ए पीक वी एम है, ए वी एम डैश है। ठीक है बच्चे, कोई दिक्कत तो नहीं है किसी को? ठीक है, तो अब यहां पर आपका वोल्ट वीओ वी आई से घटेगा, और जब यहां से वी आई से इससे वी गामा से कम है तब आउटपुट तो जीरो ही होगा। ठीक है, तो वी गामा पर ही आप पहले जीरो आपका डिसाइडिंग वोल्टेज था, जीरो से ज्यादा पर ऑन हो रहा था, जीरो से कम पर ऑफ हो रहा था पहले। अब आपका वी गामा डिसाइडिंग हो जाएगा, वी गामा से ऊपर ऑन, वी गामा से नीचे ऑफ, क्या दिक्कत है? पहले जीरो डिसाइड कर रहा था डायोड ऑन होगा कि ऑफ होगा, अब वी गामा डिसाइड कर देगा, क्या दिक्कत वाली बात है? वी गामा से बड़े पे ऑन, वी गामा से छोटे पे ऑफ, तो यहां के ऊपर ऑन और नीचे ऑफ होगा। क्या इतनी बात क्लियर हुई? मैं दूसरे कलर का पेन ले लूं। यहां पर इससे नीचे डायोड ऑफ है, करंट जीरो है, वोल्टेज जीरो है। इससे ऊपर आपका आउटपुट वोल्टेज मिलेगा, but in this time your slope is less than one because VO is less than VI. यहां पर वीओ वीआई बराबर था इसलिए स्लोप बराबर था, but here slope, here slope is less than one, slope is less than one. क्यों? क्योंकि आउटपुट वोल्टेज इनपुट से कम है। समझ में आता है ना स्लोप क्या होता है, है ना? वीओ और वीआई बराबर है तो स्लोप आ गया वन के बराबर, यहाँ पर स्लोप वन से छोटा। ठीक है, तो ये तो हो गई ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स की बात। अब हम अपनी बात करते हैं किसकी, अब हम बात करते हैं भैया जो मुख्य उद्देश्य था, जो इसमें क्वेश्चन आते रहते हैं अधिकतर आपसे ripple factor, form factor, efficiency, transfer utilisation factor, ये सब पूछे जाते हैं अधिकतर। अब हम उस पर आते हैं, उसकी बात करते हैं। ठीक है, क्लियर, बहुत बढ़िया। चलें भाई, तो अब मैं आपको एक बात बता दूं कि हम जो पढ़ने वाले हैं वो प्रैक्टिकल के लिए नहीं, आइडियल के लिए पढ़ने वाले हैं। तो ideal, ideal load current A लिखा हुआ है, I am sine omega T, और आइडियल वीओ तो इनपुट के बराबर ही है। किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है? ठीक है भाई, किसी को कोई दिक्कत नहीं भी होना चाहिए थी, क्योंकि इतने आराम से पढ़ रहे हैं, इतने मजे से पढ़ रहे हैं, और इससे ज्यादा मजे से आप पढ़ भी नहीं पाओगे, है ना। ठीक है भाई, तो मैं आइडियल केस में लोड करंट लिख देता हूं, I L is equal to I M sine omega T. दिख रहा है क्या? Very good. What is the I M? Is the peak current. I M is equal to V M upon R L.
और आइडियल केस में जो VO है या लोड वोल्टेज, आप जो भी लिखना चाहें कुछ भी लिख सकते हैं, that is equal to VI, और VI क्या था हमारा, VM sine omega T। ये आइडियल में मैंने आपका लोड करंट और वोल्टेज लिख दिया, ठीक है। अब मुझे रिपल फैक्टर निकालना है, फॉर्म फैक्टर निकालना है। तो लास्ट क्लास जिसमें मैंने रिपल फैक्टर को इतना बढ़िया तरीके से समझाया है, अगर किसी को समझ में नहीं आया है तो इसको जरूर देख लें, ठीक है। रिपल फैक्टर, फॉर्म फैक्टर ये जरूर देख लें लास्ट क्लास में। बच्चे रिपल फैक्टर के लिए कुछ नहीं चाहिए आपको, V A C R M S, ध्यान से देखें रिपल फैक्टर क्या है, फॉर्मूला बता दो पहले, वोल्टेज के लिए निकालो या करंट के लिए निकालो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। V A C R M S upon V D C, that is the ripple factor. Form factor क्या होता है, V total R M S upon V D C. तो भाई पहले आपको V A C R M S V D C निकालना तो पड़ेगा, तभी तो आप डिवाइड कर पाओगे, बिना उसके कैसे कर लोगे। क्लियर हो रही मेरी बात कि नहीं हो रही है? तो लास्ट क्लास में ही मैंने आपको फॉर्मूले भी बताए थे। आपके पास वी ए लिखा हुआ है, आउटपुट वोल्टेज लिखा हुआ है, करंट के लिए निकालना हो तो सिंपल सी बात है, I A C R M S upon I D C और I R M S upon I D C. ऐसा जरूरी नहीं कि वोल्टेज के लिए निकलते हैं, करंट वोल्टेज के लिए सिमिलर होता है कि इक्वेशन लगभग सिमिलर है, है ना। इधर वी एम है, इधर I am है, I am V M का ही तो अंतर है, ठीक है ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। हाँ जी, तो पहले आपको वी डी सी और वी आर एम एस निकालना होगा फॉर्मूले से, तभी आप रिपल फैक्टर और फॉर्म फैक्टर निकाल पाओगे। क्या ये बात समझ में आई? क्या ये बात समझ में आई? ठीक है, अगर आप वो नहीं निकाल पा रहे हो तो जब तक वो नहीं निकालोगे ये नहीं समझ में आएगा कि ये कैसे हुआ, ठीक है। तो चलिए डीसी और एवरेज वैल्यू हम निकालते हैं, फिर आरएमएस वैल्यू निकालते हैं। अलग कलर के पेन से लिख देता हूं तो आपको समझ में आएगा। तो सबसे पहले आपको डीसी या इसी को बोले एवरेज वैल्यू, आप चाहे वोल्टेज के लिए निकालो, करंट के लिए निकालो, इक्वेशन जो है फॉर्मूला सिमिलर है, बस वहां वोल्टेज आ जाएगा, करंट आ जाएगा, कोई बड़ी दिक्कत वाली बात नहीं है। कहां लिख दूं, यहां लिख देता हूं। I D C is equal to one upon two pi. फॉर्मूले में जीरो से टू पाई था, पर जीरो से पाई ही लिखना है। क्यों, कोई बता सकता है? जो हमने ओरिजिनल फॉर्मूला लिखा था वहां जीरो से टू पाई लिखा था, यहां पर मैं जीरो से पाई लिख रहा हूं। किसी को कोई दिक्कत है तो बताए, क्यों सर यहां पाई क्यों लिख दिया? बड़ा आसान है, यहाँ पाई इसलिए लिख दिया क्योंकि आपका जो कंडक्शन हो रहा है वो जीरो से पाई के बीच में ही हो रहा है।
Full wave rectifier में जीरो से टू पाई लिखूंगा, क्यों वहां पर दोनों में कंडक्शन हो रहा है, है ना। तो समझ में आ रहा है, एवरेज वैल्यू निकाल रहे हो, एवरेज वैल्यू इधर पूरे निकालेंगे, बट इसके बीच में आपका जीरो ही है, आउटपुट देखो जीरो है, आउटपुट करंट जीरो है, इसलिए मैं उधर फॉर्मूले में, इसलिए फॉर्मूले में जीरो से पाई लिख रहा हूं केवल। आपको पता होगा जब भी इंटीग्रेशन करते हैं, अगर मैं यहाँ टू पाई लिखता, सपोज मैंने यहाँ टू पाई लिखा होता, तो आप क्या करते, जीरो से पाई प्लस पाई से टू पाई, यही तो करते आप। और पाई से टू पाई में वैल्यू जीरो है, लिखने का मतलब ही नहीं है, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा आपको, ठीक है। चलो भाई आगे बात करते हैं। हाँ जी, तो जीरो से पाई। अब आईडीसी के लिए फॉर्मूला है, सिंपल सी बात है, जिसका भी निकाल रहे हो वो लिख दो, I M sine omega T D omega T. Is it okay और नॉट? इस इंटीग्रेशन को सॉल्व करोगे आईडीसी आ जाएगा। मैं सॉल्व नहीं कर रहा हूं, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं, पर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। साइन को कर दो इंटीग्रेशन, देन उसमें वैल्यू पुट कर दो, सब कुछ कैलकुलेशन गुणा भाग कर दोगे, आपका आईडीसी आ जाएगा। Very easy, I M by pi आ जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बड़ा आसान है। That is I M upon pi, ठीक है। क्या इंटीग्रेशन कर लोगे ये, ठीक है ना, simple, I M upon pi. तो आईडीसी कितना आ गया, I am upon pi आ गया। अगर इसके लिए आप V M sine omega T यहां पर रख देते तो वीडीसी के लिए आ जाता, और वीडीसी भी जब आप करोगे तो what will be the VDC, VDC भी आ जाता वीएम बाई पाई। तो इंपॉर्टेंट चीज यहां पर आ गई जो कि काफी बार पूछा जाता है, what is the DC value of current and voltage in the case of half wave rectifier. Half wave rectifier के लिए करंट और वोल्टेज आपके सामने आ गया, पीक वैल्यू में पाई से डिवाइड कर दो, that is the voltage और I M upon pi. Now what is the RMS value? RMS value क्या होगा, फॉर्मूला लिखो। पहले तो मैं लिख देता हूं आरएमएस वैल्यू, किसी की भी निकाल लो, करंट और वोल्टेज फॉर्मूला सिमिलर है, बस वैल्यू चेंज हो जाए। आरएमएस का फुल फॉर्म क्या बोला था मैंने, रूट मीन स्क्वायर, है ना, याद है ये, very good. I M square sine square omega T D omega T, और यहां पर आप देखें रूट मीन स्क्वायर।
तो सिंपल आपने करंट के लिए निकालना है तो करंट के लिए लिख दिया और वोल्टेज के लिए निकाल दिया तो V M square sine square omega T लिख दो। अब इसको सॉल्व कर दो, sine square theta equal to one minus cos theta रख दो, sine square theta equal to one minus cos two theta by two, और इसको पुट कर करा के आप कैलकुलेशन कर लोगे, मैं यहाँ पर नहीं बता रहा हूँ। जब आप इसको आईडीसी पूरा, I R M S, I D C नहीं है, सॉरी I R M S है, आईडीसी तो ऊपर है, है ना, छापने में गलती लिख दी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लिखने में दिक्कत हो जाती है कभी कभी, ठीक है। तो what is this, this is the R M S value, not a DC. DC तो निकल चुके हैं, this is the R M S. अब जब आप इसको पूरा सॉल्व करोगे, that will come I M by two, that will come I M by two. और सिमिलर अगर आप वोल्टेज के लिए करोगे तो what will be your V R M S, V R M S is equal to V M by two. तो भाई यहाँ पर आपने युद्ध जीत लिया है, आपने डीसी और आरएमएस वैल्यू निकाल दी है। और मैंने आपको ये बड़े डिटेल में लास्ट क्लास में समझाया था, बिल्कुल तोते जैसा रटा के, कि जो हमें Rectifier में आउटपुट मिलता है उसमें हमें डीसी भी मिलती है और आरएमएस भी मिलता है, एसी आरएमएस भी रहता है क्योंकि उसमें एसी का पार्ट होता है, डीसी एसी मिक्स होता है। तो हम क्या करते हैं, फॉर्मूले की मदद से उसमें डीसी अलग कर देते हैं और एसी आरएमएस अलग करते हैं। याद आ रहा है कुछ, है ना? और हमने उसके लिए एक वेवफॉर्म भी डिजाइन की थी, आपको दिखाया भी था, लास्ट क्लास जरूर पढ़े उसको, है ना, उसमें आपको समझ में आ जाएगा। अब आपके सामने ये फॉर्मूले आ गए, अब तो बस कुछ बचा ही नहीं है, फॉर्मूले की वैल्यू रखो और निकाल लो, ठीक है। तो अब हम निकालते हैं इंपॉर्टेंट चीजें, फॉर्म फैक्टर ये सब। पहले थोड़ा सा जल पी लेते हैं, ठीक है। अब सिंपल है, केवल फॉर्म फैक्टर वगैरह रह गया है, है ना। अब आपका इसमें एनालिसिस थोड़ा सा है। Okay, what is the form factor, अभी फॉर्मूला लिखा आईआरएमएस, है ना, किसके लिए भी निकाल दो, IRMS upon IDC. R M, IRMS अभी आपने निकाला, क्या निकाला, I am by two, और आईडीसी अभी निकाला I am by पाई। किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है, ये लिखा है मैंने।
R M S I M by two और I D C I M by pi. ठीक है, आप वोल्टेज के लिए लिख दो तब भी यही लिखोगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इसका कैलकुलेशन करने के बाद ये आ गया pi by two, pi by two. और पाई बाय टू जब आप करोगे है ना तो 1.57 आएगा। और ये रटना है आपको, ये डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, है ना, कि what is the form factor for the half wave rectifier, that is 1.57, that is 1.57। Is it okay? This is the form factor. Now what will be the ripple factor? Ripple factor का फॉर्मूला होता है I AC RMS. This is, this is the total RMS value and this is the RMS value of the AC and this is the DC. तो I AC RMS निकालते हैं हम, मैंने आपको फॉर्मूला बताया हुआ है I AC RMS का, बट डोंट रिक्वायर। जब आपने फॉर्म फैक्टर निकाल लिया तो इसको डायरेक्ट निकाल सकते हैं। फॉर्मूला हम लास्ट क्लास में डिस्कस कर चुके हुए, मैं यहाँ आपके लिए लिख देता हूँ। This is the relation between form factor and ripple factor. Ripple factor is equal to form factor का स्क्वायर माइनस वन अंडर रूट में। अब केवल वैल्यू पुट करें और आंसर को प्राप्त करें। वी एफ की वैल्यू 1.57 है, पुट कर दो फटाफट, 1.57 का स्क्वायर माइनस वन, और ये पूरा कैलकुलेशन करोगे तो 1.21 इसकी वैल्यू आएगी। Ripple factor is equal to 1.21। रट लेना है भाई। फॉर्म फैक्टर यहां पर, फॉर्म फैक्टर कितना आ गया 1.57, रट लो क्योंकि ये डायरेक्ट पूछा जाता है। रिपल फैक्टर कितना आ गया 1.21, रट लो क्योंकि डायरेक्ट पूछा जाता है। Now what is the next thing, peak factor और क्रस्ट फैक्टर। पीक फैक्टर और crest factor, that is C, ठीक है, पीक बाय आरएमएस यहां लिख दूं, दैट इज सी, ठीक है। तो this is C, crest factor, peak factor, that is I peak upon I RMS. या भी के लिए निकाल लो, मैंने आई के लिए फॉर्मूले लिखूं या भी के लिए, आंसर एक ही आने वाला है। किसी के दिमाग में ये दिक्कत तो नहीं चल रही है कि सर आप आई के लिए लिख रहे हो, भी के लिए क्या अलग हो जाएगा? भाई एक ही बात तो है, अभी तो मैंने निकाला आपके लिए। वी और आई में कोई दिक्कत है? दोनों एक ही चीज तो है। वी डी सी भी उतना ही है, आई डी सी भी उतना ही है, वी आर एम एस भी उतना ही है, आई आर एम एस भी उतना ही है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। हाँ जी, I R M S, I peak upon I R M S, और I R M S value कितनी होती है? आई आर एम एस की वैल्यू अभी आपने निकाली, कितनी I R M S value? I M by two. What is the I M? I M is the peak.
I am मतलब पीक, तो पीक अपॉन आर एम एस इससे निकाल लोगे, I R M S I am by two है, तो पीक अपॉन आर एम एस की वैल्यू टू दिख रही है यहां से। इसमें किसी को कोई दिक्कत है क्या? ये टू दिख रही है क्या? बिल्कुल सर, सीधा सीधा दिख रहा है, उसमें कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, ठीक है, ये सीधा सीधा आपको दिख रहा है, ठीक है क्या। अब हम बात करते हैं Rectifier एफिशिएंसी, Rectifier एफिशिएंसी की बात करते हैं। तो Rectifier एफिशिएंसी जो है बड़ा आसान है, output DC power upon input AC power, output DC power upon input AC power. Rectifier efficiency that is output DC power upon input AC power, ठीक है, output DC power upon input AC power. और जो एफिशिएंसी है, आउटपुट डीसी पावर कितनी होगी, देखें आउटपुट डीसी पावर, हमने पावर के लिए बोला था power is equal to I square R, ठीक है। आउटपुट डीसी पावर मतलब कि आई डीसी का स्क्वायर, आई डीसी का स्क्वायर इंटू आर एल, और input AC power I AC क्या है, आर एम एस का स्क्वायर, और इनपुट से देखें, ध्यान से देखें बच्चे, इसको जरा सा मैं इधर एक इक्विवेलेंट circuit से बता देता हूं। आइडियल केस में ऑन जब है, इक्विवेलेंट circuit कहाँ है मेरा, ये है ना, देखें ध्यान से देखें, ध्यान से देखें, ध्यान से देखें, इसमें थोड़ा सा कभी-कभी दिक्कत होती है, ध्यान से देख लें जरा, मेरी बात समझ लें मैं क्या बोलना चाह रहा हूं, यहां से एक बात समझ लें। आउटपुट डीसी पावर में तो कोई दिक्कत नहीं है, यहां कितना डीसी जा रहा है, current I DC square into R L, इसमें कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। इनपुट एसी पावर कभी-कभी दिक्कत लगती है, तो इनपुट एसी पावर यहां से आई आर एम एस का स्क्वायर और कितना रेजिस्टेंस दिख रहा है, देखो कभी-कभी आपने इसको सेकेंडरी कॉइल जो हमने बनाया इसका रेजिस्टेंस आप आर एस लिखा देखते हो, प्लीज लिसन केयरफुली, आर एस आपको सेकेंडरी कॉइल का रेजिस्टेंस कभी क्वेश्चन में दिया होता है, ठीक है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हम उसे भी कैलकुलेशन में ले लेंगे। आर एस अगर दिया है तो जहां जहां आर एल है वहां प्लस आर एस और लिख देना आप, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इस तरह से, ठीक है। अदरवाइज बहुत ही कम क्वेश्चनों में दिया रहता है इसलिए नहीं लिखा है मैंने, बट कभी लिखा होगा तो लिख देना और नहीं लिखा होगा तो कोई समस्या वाली बात ही नहीं है, ठीक है। क्या क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? तो हम अभी जो कर रहे हैं, तो आपको इफिशियंसी की बात करें आई डी सी, तो आई आर एल, इधर आपको आर एल और आर एस कभी-कभी लिखा मिलेगा, और कभी-कभी आर एफ अगर दिया हो, what is the R F? R S is the resistance of secondary coil. Transformer की सेकेंडरी कॉइल, ये तो समझ में आ रहा होगा, secondary coil. What is the RF? RF is the forward resistance of diode. कभी कभी देखो, वैसे तो आपने डायोड आइडियल माना है, आपने डायोड को आइडियल माना है, यहां पर कोई रेजिस्टेंस नहीं है। अगर यहां पर फॉरवर्ड वाइज में रेजिस्टेंस होता, देखो है तो क्या होगा, नहीं है तो क्या होगा, मैं उस केस में बता रहा हूं, ठीक है। सिंपल, अगर है तो आप मान लेना, नहीं है तो मैं बता ही रहा हूं। तो सिंपल सी बात है, अगर है तो आपको यहां पर आर एफ भी लिखना है, अदरवाइज नहीं लिखना। क्या क्लियर हुआ मेरी बात? ठीक है, सिंपल सी बात है। तो क्या बात हुई यहां पर, R F forward wise resistance अगर है तो लिख देना, आर एस सेकेंडरी कॉइल का रेजिस्टेंस है तो लिख देना, नहीं तो हटा देना, केवल आर एल आर एल रहेगा। तो अब एफिशिएंसी जो होगी, what is the I D C? I D C क्या होता है, अभी हमने पढ़ा I am by pi होता है, I am by pi होता है, that is I D C, R L अपनी जगह रहेगा, ठीक है। और I R M S क्या होता है, अभी हमने पढ़ा I am by two होता है, डेट इज स्क्वायर, और ये बाकी चीज अपनी जगह रही, R L R S plus R F. अब अगर ये आर एस और आर एफ नहीं होते तो, तो आर एल से आर एल कट जाता है, ये आ जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बिल्कुल आइडियल केस है। बार बार बोल रहा हूं, ध्यान सुने, कभी कभी यहां पर दिक्कत होती है, दिया रहता है इसलिए मैंने लिया, अदरवाइज आइडियल केस ही लेते हैं, ठीक है। ध्यान से सुने मैं क्या बोल रहा हूं। अगर यहां पर आइडियल केस होगा, आइडियल केस है तो आर एफ भी जीरो होगा, आर एस भी जीरो होगा। आर एस तो दिया है ना दिया है उस पर डिपेंड करेगा, उसको डायोड के आइडियल ना आइडियल से कोई लेना देना नहीं है। अगर ये ऐसा है तो फिर तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, सिंपल सा आपका एफिशिएंसी क्या बचेगा, efficiency will be I am का स्क्वायर, I am का स्क्वायर कट जाएगा, फोर अपॉन पाई का स्क्वायर यहां आ जाएगा, और यहां पर आर एल आर एल सब कट जाएगा। This is the four by pi square, is it okay? ठीक है। और four upon pi square into hundred percent, efficiency में परसेंटेज में निकालते हैं, हंड्रेड परसेंट इंटू हंड्रेड परसेंट, ठीक है ये। और four upon pi square into hundred percent आप कैलकुलेशन करोगे, four upon pi square point four zero six आएगा, point four zero six into hundred percent और मल्टीप्लाई करके फोर्टी पॉइंट सिक्स परसेंटेज आएगा, एफिशिएंसी ये आएगी किसकी, Half wave Rectifier की। अभी किसी के दिमाग में कीड़ा चल रहा होगा, सर ये होता तो, ये होता तो उसकी वैल्यू पुट करते, एफिशिएंसी थोड़ी बहुत ऊपर नीचे आती, बट आइडियल में याद रखना है, आइडियल में एफिशिएंसी ये है। समझ में आया? वापस से बोलूं, एफिशिएंसी का फॉर्मूला, यहां पर मैंने ये दोनों चीजें ली हैं अलग कलर के पेन से।
आर एस सेकेंडरी कॉइल का resistance, R F forward bias resistance. दिया है तो लेना पड़ेगा, नहीं दिया है तो मत लो। आइडियल केस में हम आर एफ जीरो लेते हैं, आर एस जनरली नहीं दिया रहता है, तो आर एल से आर एल कट जाएगा, ए कट जाएगा और हमारी ये एफिशिएंसी आ जाएगी। और अगर दिया होता तो एफिशिएंसी थोड़ी बहुत ऊपर नीचे आएगी, पर हम जो याद रखते हैं 40.6, ये आइडियल केस की एफिशिएंसी है, मैं बार-बार बोल रहा हूं। So what is the efficiency? Efficiency क्या आई है आपकी? एफिशिएंसी जो है, एफिशिएंसी जो है 40.6% आई है। इसका मतलब क्या है? एफिशिएंसी का मतलब क्या होता है कि इनपुट में आपने एसी लगाया और आउटपुट में कितना डीसी मिला, यही तो है। Input AC power upon output DC power, यही तो एफिशिएंसी का फॉर्मूला होता है। What is the formula? Input AC power upon output DC power. इसका मतलब है 40% आपका इनपुट जो है एसी वो डीसी में कन्वर्ट हुआ, बाकी 60% कहाँ गया? 40%, 40.6 से मैं 40 बोल रहा हूं, किसी को दिक्कत नहीं होना चाहिए। हाँ जी, तो मैं क्या बात कर रहा था, आपने जो एफिशिएंसी की बात की, यहां पर जो एफिशिएंसी आ रही है that is equal to the 40.6%। What is the efficiency? Efficiency है 40.6। तो जो एफिशिएंसी 40.6 है, मतलब 40% input AC is converting to the DC, है ना। और रिमेनिंग 60% में क्या हुआ, उसमें आपको आउटपुट पर भी एसी मिलेगा, है ना। 60% पावर किसमें है? In the form of ripple, है ना। सो 40% AC is converting into DC and remaining 60% किसके फॉर्म में अवेलेबल है? And 60% power is in the form of ripple and 60% power is in the form of ripple. 60% power किसके फॉर्म में है? रिपल के फॉर्म में है। हमें पता है, हमें पता है, क्या पता है हमें कि जो हमारी, अ, आउटपुट, अ, है उस पर एसी और डीसी दोनों मिलता है। हमें क्या पता है कि हमारे आउटपुट पर हमें ए, एसी This is the output for the half wave rectifier. ठीक है, अब यहाँ पर एसी और डीसी दोनों मिलते हैं, तो यहाँ पर आपको 60% जो है रिपल के फॉर्म में अवेलेबल है। व्हाट अब now transformer utilization factor, output DC power upon transformer rating. Now the next जो हमें एक और चीज निकालनी होती है, that is transformer utilization factor. Transformer utilization factor, transformer utilization factor, this is the output DC power upon transformer rating, output DC power upon transformer rating. So a formula क्या होता है, output DC power upon transformer rating. ठीक है, ट्रांसफार्मर रेटिंग। और अब ट्रांसफार्मर रेटिंग और आउटपुट डीसी पावर, अभी आपने देखा ट्रांसफार्मर रेटिंग और आउटपुट डीसी पावर, आपने आउटपुट डीसी पावर तो पता है, ट्रांसफार्मर रेटिंग क्या होता है, VRMS into IRMS with respect to transformer coil. VRMS is the RMS value of voltage with respect to secondary coil. IRMS is the RMS value of current with respect to is transformer rating. Transformer rating होती है VRMS into IRMS. ये मैं आपको लास्ट क्लास में फॉर्मूला अच्छी तरह से डिस्क्राइब कर चुका हूं, यहां पर डिस्क्राइब नहीं कर रहा हूं, बस बता रहा हूं। VRMS, RMS value of voltage across the transformer coil, IRMS, RMS value of the current across the transformer coil, और आउटपुट डीसी पावर तो आपको पता है। अब सब कुछ निकाल के रख दो तो ये जो आएगा 0.286 आ जाएगा, कैलकुलेशन आप कर लेना 0.286। तो TUF जो आ गया दैट इज 0.286। ये आपको याद कर लेना है, बड़ा आसान सी बात है, ये आप याद कर लेना है। ठीक है, क्या क्लियर हुआ? सो, यहां पर आपका पूरा Half wave Rectifier कवर हो गया। Half wave Rectifier में हमने यहां से स्टार्ट किया था। Half wave Rectifier को हाफ वेव क्यों बोलते हैं? Because it work for the half wave of input. यहां से स्टार्ट होके ये पूरा एकदम से बिल्कुल बेसिक से बताया मैंने, बिल्कुल बच्चों जैसा, ठीक है, कैसे circuit काम कर रहा है कैसे नहीं कर रहा है, बड़े प्रेम से इसके लिए कैलकुलेशन करते हुए हम आगे बढ़े हैं और I think आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है ना, कोई दिक्कत इसमें नहीं लगी होगी। तो Half wave Rectifier का ये पूरा लेखा जोखा आपके सामने आ गया है, इससे बाहर क्वेश्चन आपको नहीं मिलेगा, गारंटेड, गारंटेड मतलब गारंटेड, ठीक है ना। Half wave Rectifier से इससे बाहर क्वेश्चन होगा ही नहीं, हमने बड़े अच्छी तरह से पढ़ लिया, प्रैक्टिकल भी पढ़ लिया है, है ना, उसके लिए। तो बच्चे अब हम अगली क्लास में क्या पढ़ने वाले हैं, we will study the full wave Rectifier. Full wave Rectifier के भी दो पार्ट हैं, full wave centre tapped, full wave bridge Rectifier. दोनों में क्या डिफरेंस होते हैं वो भी हम अगली क्लास में देखेंगे। थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है पीक इनवर्स वोल्टेज का। एक पीक इनवर्स वोल्टेज इसमें भी नहीं निकाला, इसमें भी पीक इनवर्स वोल्टेज और निकाल देता हूँ, पीक इनवर्स वोल्टेज और याद आ गया। हाँ जी, इसमें पीक इनवर्स वोल्टेज और निकाल दो जरा। पीक इनवर्स वोल्टेज क्या होता है? When diode in reverse bias, कहां गया डायोड रिवर्स बाइस में, ये आ गया, यहां लिख देता हूं, एक लाइन की बात है। What is the peak inverse voltage? Peak inverse voltage क्या होता है? पीक इनवर्स वोल्टेज की डेफिनेशन हम लास्ट क्लास में पढ़ चुके हैं। When diode is in reverse bias, then maximum voltage that can appear across the diode is called the peak inverse voltage. जब डायोड रिवर्स बाइस में है तो कितना मैक्सिमम वोल्टेज उसके अक्रॉस हो सकता है अपीयर, उसे हम पीक इनवर्स वोल्टेज बोलते हैं। ठीक है क्या? तो अब आपको पता है डायोड रिवर्स बाइस में कब होता है, जब नेगेटिव साइकिल होती है। इस समय आपका डायोड रिवर्स बाइस में है और ये बता दो इसमें मैक्सिमम कितना वोल्टेज, जैसे ये डायोड, ये डायोड यही तो है आपका जो कि आपने ओपन कर दिया है, इसके अक्रॉस कितना वोल्टेज होगा कोई बता सकता है? कितना वोल्टेज दिखेगा इसके अक्रॉस रिवर्स बाइस में? अरे भैया करंट तो कोई फ्लो होगा नहीं, यहां पर जो वोल्टेज था वीएम, वही वोल्टेज यहां पर मैक्सिमम दिखेगा कि नहीं दिखेगा? समझ में आया? समझ में आया कि नहीं आया? मैं क्या बोल रहा हूं? When diode is in reverse bias, the maximum voltage that can appear across the diode will be the PIV. This is your diode, जो ओपन है ये डायोड लगा हुआ है वहां, समझ जाओ वहां डायोड ही होगा, ओपन तो दिखा दिया circuit के तौर पर, अदरवाइज है तो वहां डायोड। अब डायोड के अक्रॉस पूरा का पूरा वोल्टेज अपोजिट डायरेक्शन में इसके अक्रॉस मिल रहा है, तो यहाँ मैक्सिमम वोल्टेज चाहिए। पीक इनवर्स वोल्टेज अपने आप रिवर्स डायरेक्शन में होता है, तो इसलिए उसे प्लस माइनस लिखने की जरूरत नहीं होती है। आपका इनपुट का पीक है वीएम, तो ये पूरा पूरा यहां पर दिखेगा। तो in the half wave your peak inverse is VM. Peak inverse से याद आ गया, इसको यहां पर डिस्कस कर लेते हैं। तो इन द half wave आपका पीक इनवर्स वोल्टेज क्या है? वीएम है, वीएम इनपुट के पीक के बराबर है। हाँ जी, चलें भाई, तो I think कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हाँ तो अब हम क्या बात कर रहे थे, हम बात कर रहे थे कि अगली क्लास में हम फुल वेव Rectifier पढ़ेंगे और दोनों में डिफरेंस देखने वाले थे, सेंटर टैप्ड और ब्रिज, वो पीक इनवर्स पर अलग है, है ना, और कुछ उनमें ट्रांसफार्मर में अलग है, ठीक है, यूटिलाइजेशन में, इसलिए मैं ये यहाँ पर पीक इनवर्स की भी याद आ गई, मैंने आपको बता दिया, ठीक है। हाँ जी भाई, तो अब इस क्लास को आज के लिए हम अभी यहाँ पर एंड करते हैं। क्यों, अगर मैंने आज आपको फुल वेव बताया तो क्लास लंबी हो जानी है, और अगेन मेरा कंसेप्ट क्या है कि क्लास को ज्यादा लंबा ना करें, जितना पॉसिबल है छोटी-छोटी क्लासेस बनाएं, एक डेढ़ घंटे सवा घंटे, जो डिपेंड करता है टॉपिक के ऊपर, है ना। ऐसा नहीं है कि मैं एक घंटे की ही बनाना है, डेढ़ घंटे की ही बनाना है, डिपेंड्स टू द टॉपिक। अभी इसको मैं थोड़ी देर पहले रोक देता, कोई बच्चे बोले नहीं सर एक घंटे की ही क्लास बनाओ, अब एक घंटे की क्लास के लिए मुझे ये टॉपिक बीच में रोकना पड़ता है ना। अभी देखो पूरा फ्लो में पूरा कंप्लीट हो गया सवा घंटे में, ठीक है ना। तो it depends to the topic, class कितनी लंबी होने वाली है। अब नया टॉपिक फुल वेव है, वो मैंने अभी स्टार्ट नहीं करना है, क्यों अगर मैं उसे स्टार्ट कर दूँगा तो क्लास बहुत लंबी हो जाएगी, ठीक है क्या। तो इसलिए we will discuss the full wave Rectifier from the next class, and again it is very important, full wave Rectifier is also very important like half wave Rectifier, ठीक है। चलिए बच्चों, तो मिलते हैं अगली क्लास में। आई होप, आशा करता हूं आपको आज का क्लास समझ में आया होगा। बड़ा बेसिक है, बड़े आराम से प्यार से इंटरेस्ट के साथ मैंने समझाया है और आपको भी वहां तक ट्रांसफर हुआ होगा, समझ में आया होगा, ठीक है बच्चे। तो फिर मिलते हैं अगली क्लास में। और अपना मूल मंत्र क्या है भाई, मेहनत करेंगे सफलता जरूर मिलेगी। ईमानदारी से की गई मेहनत कभी बर्बाद नहीं जाती, व्यर्थ बर्बाद बेस्ट नहीं होती है, है ना। तो ईमानदारी से मेहनत करते रहिए, सफलता जरूर मिलेगी, कहीं ना कहीं भगवान आपके लिए भी कुछ ना कुछ सोच रखा है, ठीक है बच्चे। तो मिलते हैं अगली क्लास में, जब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। नेक्स्ट क्लास में फुल वेव Rectifier है, ध्यान से पढ़ें। नमस्कार।